आइए कक्षा पांचवी, चौथी एवं तीसरी की जो मूल्यांकन वर्कशीट है उसमें हिंदी विषय में दी गई वर्ग पहेली या Shabd paheli, उसमें जो त्रुटियां हैं या जो कठिनाई है उसको इस वीडियो के माध्यम से हल किया गया है। तो हम एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले हम कक्षा पांचवी की वर्ग पहेली पर नज़र डालते हैं। देखिएगा ये हिंदी विषय की वर्कशीट और हिंदी विषय की वर्कशीट में आप देख पा रहे हैं ये वर्ग पहेली, और यहाँ पर आप देखेंगे सब दिए गए हैं संकेत ऊपर से नीचे, ठीक है, और दाएं से बाएं। तो ऊपर से नीचे में हम देखेंगे सबसे पहले दो क्रमांक दिया हुआ है। यहाँ पर आप देखेंगे क्रमांक दो, यानी यहाँ से यहाँ तक हमको भरना है, चार अक्षर भरने हैं। तो देखिएगा किसी ऊंची चीज को पकड़कर झूलना, यानी कोई ऊंची चीज है मान लो, उसको पकड़कर जब झूलते हैं तो उसे क्या कहते हैं, उसको कहते हैं लटकना। तो यहाँ पर हम क्या भरेंगे, लटकना, ल ट क और ना, ठीक है, लटकना। इसके बाद अब देखिएगा क्रमांक पाँच दिया हुआ है, पहचाना हुआ या प्रसिद्ध का पर्यायवाची, यानी जिसको आ, हम पहचानते हैं या कोई प्रसिद्ध है एकदम, है ना, तो उसको क्या कहते हैं। और यहाँ पांचवा जो है वो देखिएगा कितना है, एक दो तीन चार अक्षर हैं। तो इनमें आप देखेंगे तो यहाँ पर चार अक्षरों के लिए हम भरेंगे जाना माना, जा ना मा ना, जाना माना, ठीक है। इसी तरह से अगला जो शब्द हम देखेंगे सातवां, सातवें क्रमांक में जो भरना है चमकने की क्रिया। तो चमकने की क्रिया के लिए क्या आ जाएगा, सातवां चमक, यहाँ पर आ जाएगा च म और क। अब देखिएगा यहाँ पर छठवां जो है बाएं से दाएं में नाचना आप पहले से ही आ चुका है, ठीक है। अभी जो छठवां क्रमांक आप देखेंगे दाएं से बाएं में नृत्य की क्रिया यानी नाचना ये आ चुका है। और यहाँ देखिएगा आठवें क्रम पे चतुर शब्द का पर्यायवाची, चतुर शब्द के लिए हम प्रयोग करते हैं चालाक। तो देखिएगा यहाँ पर आठवां जो है यहाँ पर तीन अक्षर हैं, तो यहाँ पर भरेंगे हम चा ला और का, ठीक है। और अंतिम देखिएगा नौवां, मतवाला मनमोजी शब्द का पर्यायवाची, और इसके लिए दो शब्द हैं, तो यहाँ पर हम भरेंगे मस्त, म आधा स और त, मस्त, ठीक है। इसको मतवाला या मनमोजी को मस्त भी कहते हैं। अब देखिएगा यहाँ पर जो नौवां क्रमांक है बाएं से दाएं में, आप देख पा रहे हैं बाएं से दाएं में नौवां, जाल बनाने वाले कीड़े का नाम। तो यहाँ पर सीधे म और क आ चुका है, तो हमको यहाँ क्या भरना है, यहाँ हमको भरना है एड़ी, मकड़ी। ठीक है, अब चलिए इसमें बाएं से दाएं में तालाब में खिलने वाला फूल को क्या कहते हैं? कमल। तो तीन ल आ चुका है, तो क म और ल, कमल। ठीक है, अगला शब्द क्या है? एड़ी के ऊपर की हड्डी का नाम। एड़ी के ऊपर की हड्डी को हम क्या कहते हैं? टखना। तो यहाँ ट और ना आ चुका है, यहाँ ख केवल ख भरेंगे, टखना हो जाएगा। इसके बाद अगला देखिएगा, तत्काल एकदम शब्दों का पर्यायवाची चौथा दिया हुआ है, तो क्या जाएगा? यहाँ चा आ चुका है और का जो तो अचानक आ जाएगा, अ चा और न और का। इसके बाद देखिएगा अगला नृत्य की क्रिया, यहाँ भर चुका है पहले ही नाचना। इसके बाद है जाल बनाने वाले कीड़े का नाम हमने यहाँ भर लिया है मकड़ी। और चलना शब्द का विलोम, तो चलना शब्द का विलोम हो जाएगा रुकना, का आ चुका है तो यहाँ क्या जाएगा? रू और क और ना। तो इस तरह से ये वर्ग पहेली हम कंप्लीट कर सकते हैं। आइए अब हम कक्षा चौथी की वर्ग पहेली को देखते हैं, जिसमें कि कुछ त्रुटियां भी हैं, इसको भी हम समझ लेंगे कहाँ पर कौन सी त्रुटि दी गई है। ठीक है, आप देख रहे हैं यहाँ पर कक्षा चौथी की मूल्यांकन वर्कशीट, इसमें हिंदी विषय की जो वर्ग पहेली अर्थात Shabd paheli दी गई है, इस Shabd paheli को आप यहाँ पर देख पा रहे हैं। इसमें बाएं से दाएं और ऊपर से नीचे दिया गया है। तो बाएं से दाएं में सबसे पहला शब्द है ऋषि मुनियों के रहने का स्थान। तीन शब्दों के लिए है, तो ऋषि मुनि के रहने के स्थान को हम बोलते हैं आश्रम। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर? आश्रम। इसके बाद दूसरा शब्द है मालवाहक बोझा ढोने वाले पशु, यानी जिससे हम बोझा ढोते हैं, ठीक है, उस पशु का नाम। तो देखिएगा यहाँ पर ये दिया है दो नंबर, ठीक है, और यहाँ पर दो नंबर कहाँ दिया है? यहाँ दिया है, और यहाँ पर ब्लैक दे दिया है। तो ये दो नंबर यहाँ नहीं बल्कि यहाँ होना चाहिए, ये त्रुटि है। तो आपको यहाँ भर लेना है गधा। गधा एक ऐसा पशु है जो माल ढोने के काम में आता है, ठीक है, तो यहाँ गधा हो गया। इसके बाद तीसरा जो है ऐसी बानी बोलिए मन का खाली स्थान दिया हुआ है यहाँ पर और खोए, तो और आगे दिया है खाली में जो शब्द आएगा उसे बिंदु क्रमांक तीन में भरे। तो आपको दोहा मालूम है इस बारे में कि ऐसी बानी बोलिए मन का आपा खोए, तो आपा आएगा, क्या आएगा? आपा। और यहाँ पर देखिएगा तीसरे क्रमांक में आप देखेंगे तो यहाँ भर देंगे हम आपा। इसके बाद अगला शब्द देखिएगा चौथा, नम गीला के लिए एक शब्द होगा, तो नम और गीला के लिए क्या होगा? चौथा दिया है तर, यहाँ दो शब्द दिया तो तर आ जाएगा, ठीक है जी। अब आप देखिएगा यहाँ पर तीसरा जो है ऊपर से नीचे में तीसरा भर चुका है, अर्थात धार आ चुका है। और यहाँ पर तीसरा के क्या दिया है? धारा नगरी का वर्तमान नाम, तो धार आ चुका है, ठीक है।
अब और कहाँ आ चुका है? अभी कहीं नहीं आया है, बल्कि एक ही शब्द भर चुका है ये वाला। अब ऊपर से नीचे में देखिएगा, सत्कार या स्वागत करना, और ये नंबर एक, तो आप देखिएगा यहाँ पर पांच शब्द है, तो इसके लिए आ आ चुका है और गत आ चुका है, तो इसमें आ जाएगा आओ भगत, आओ भगत। तो यहाँ पर देखिएगा ये भर चुका है आओ भगत। और आगे हम देखेंगे शक्कर से बनी एक मिठाई का नाम, और यहाँ पर देखिएगा एक दो तीन चार पाँच अक्षर हैं, आप देखिएगा यहाँ पर, तो पांच अक्षरों की आ जाएगा यहाँ पर शक्कर पारा। स शक्कर या शक्कर एक ही बात है, शक्कर पारा जी। तो इस तरह से इसको हमने भर लिया। अगला है धारा नगरी का वर्तमान नाम, ये भर चुका है धार। और नगर के लिए पर्यायवाची शब्द होगा, तो नगर शब्द के लिए पर्यायवाची होगा। ये चौथा जो है यहाँ पर दिया हुआ है, चार कहाँ दिया हुआ था, यहाँ पर चार जो है क्रमांक नहीं दिया गया था, जबकि चार क्रमांक यहाँ होना चाहिए। चार क्रमांक यहाँ दिया हुआ है एक तर, ठीक है, ऊपर से नीचे के लिए चार क्रमांक यहाँ पर, ये तीन की जगह क्या होगा, चार होगा, ठीक है। तो क्या आ जाएगा यहाँ पर पूरी। यहाँ पर ऊपर के जो अक्षर है इसको नहीं लेना है, केवल ये पूरी आ जाएगा। तो इस तरह से ये हम वर्ग पहेली को कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर दो त्रुटियां थी, इन त्रुटियों को ध्यान रखिएगा और इस तरह से हम कंप्लीट कर सकते हैं। आइए अब आगे देखते हैं कक्षा तीसरी की वर्ग पहेली। आप देख रहे हैं कक्षा तीसरी की मूल्यांकन वर्कशीट, और मूल्यांकन वर्कशीट में हिंदी विषय के अंत में जो सब पहेली दी गई है कक्षा तीसरी के विद्यार्थियों के लिए, तो आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर बाएं से दाएं के लिए, ऊपर से नीचे के लिए, तो बाएं से दाएं में पहला शब्द है खेती में उपयोग होने वाला यंत्र, तो यहाँ पर आ जाएगा हल, सब कोई जानते हैं हल होता है, ठीक है। इसके बाद रंग बदलने वाला एक जीव, तो रंग बदलने वाला एक जीव होता है गिरगिट, गी र गी और ट, ये गिरगिट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिएगा परास्त करने के लिए एक शब्द होगा, परास्त करना, तो परास्त करने के लिए क्या होगा, हराना, तो यहाँ पर हम क्या भर लेंगे, हराना, ठीक है। इसके बाद आगे हम देखते हैं तो हाथ का पर्यायवाची या करने का भाव है ना, क्या हो जाएगा, कर, ठीक है। तो हम क्या भरेंगे, यहाँ कौन सा क्रमांक है, चौथा, तो चौथे हम भर लेंगे कर, ये आ जाएगा यहाँ पर क और र, कर, ठीक है। ये हो गया बाएं से दाएं। अब ऊपर से नीचे हम देखिएगा मकान ग्रह का पर्यायवाची, तो मकान या ग्रह का पर्यायवाची होगा घर, ठीक है। तो यहाँ हम भर लेंगे घ, तो यह आ जाएगा र, घर। इसके बाद देखिएगा अगला, आपकी भाषा भारती के पाठ्य पुस्तक पाठ चार में किस जीव के बारे में बताया गया, तो गिलहरी के बारे में बताया गया, तो हम यहाँ भर लेंगे, यहाँ गी आ चुका है, ल भर लेंगे, ह आ चुका है, री भर लेंगे, गिलहरी। और आगे देखेंगे तो उठना शब्द का विलोम शब्द होगा, तो उठना शब्द का विलोम शब्द होगा गिरना, तो देखिएगा ये गिरना आ गया। इसके बाद अंतिम जो है नगर शब्द के लिए पर्यायवाची शब्द होगा, तो नगर शब्द के लिए होगा शहर, शहर। तो इस तरह से ये वर्ग पहेली कंप्लीट हो जाएगी। तुमने इस वर्ग पहेली को आपको हल करके बताया, आशा करते हैं यह वीडियो आपको काफ़ी उपयोगी लगेगा। Jai Hind, वंदे मातरम।